एक्साइज 1.3 है आज हमारी और question number 4 starting from minus 1 into 5 write the various product throwing the sum pattern to show 1 into 1 equal to 1 ठीक है इससे तरह हमें 5 तक देखने हैं तो क्या से पहला हमा हमने पहले लिया 1 into 1 तो यह क्या हो जाएगा 1 हो जाएगा क्योंकि multiply में multiply में minus into minus क्या हो जाता है पलस हो जाता है मैंनस into minus क्या हो जाता है multiply में पलस हो जाता है ठीक है ऐसे अगर मैं लोगो मैंनस into minus 2 तो यह क्या हो जाएगा 2 हो जाएगा ठीक है या मैंनस into 2 लोगा तो यह क्या हो जाएगा मैंनस 2 हो जाएगा ठीक है जब फिर हम मैंनस इंटू 3 लेंगे तो यह क्या हो जाएगा मैंनस 3 हो जाएगा और फिर अगर मैं मैंनस 1 इंटू मैंनस 3 लेंगा तो यह क्या हो जाएगा ठीक है ऐसे हमें 5 तक लेना आप बोलड़ा कि कहां तक लेना 1 x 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 होगा, तो यह कितना हो जाए गा, फ्लास हो जाता है। अगर इन मांटिपलीकेशन में मैं इंटिजर्स ठीक है इंटिजर्स में बाइदो मेरा 4 इंटू 5 करना तो हमारा 20 तो आएगा लेकिन मैनस 20 आएगा ठीक है 6 इंटू मैनस 6 आएगा तो मैनस 36 आएगा ठीक है तो थेंक्यू